आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
बच्चों क्वेश्चन दे रखा है, जब संधारित्र पूर्ण आवेशित हो जाता है, सेल द्वारा संपन्न कार्य कितना होता है बच्चों? N one C V square, right. संधारित्र में संग्रहित संग्रहित ऊर्जा कितनी दे रखी है बच्चों? यहाँ पे दे रखी है N two C V square और प्रतिरोधक में उत्पन्न ऊष्मा कितना दे रखा है बच्चों? N two N three C V square दे रखा है। तो यहाँ पे बताना बच्चों एन वन, एन टू तथा एन थ्री का मान क्या होगा। यहाँ पे हमें ऑप्शन दे रखा है बच्चों ए, बी, सी और डी, बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखते हैं बच्चों, एक डायग्राम बनाते हैं जिसमें हम क्या लेते हैं बच्चों, संधारित्र लेते हैं और इसके साथ एक प्रतिरोधक तार देखते हैं बच्चों, ठीक है। और इससे हम क्या करते हैं, एक बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या मिल रहा है बच्चों, ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमें मिल रहा है, मान लेते हैं बैटरी का विभव भी संधारित्र की धारिता सी और इस प्रतिरोधक तार का प्रतिरोध मान लेते हैं आर है, ठीक है। तो अगर हम देखते हैं बच्चों संधारित्र पे अगर पूर्ण आवेशित होता है तो इसमें कितना आवेश आता है बच्चों, क्यू। तो बैटरी से कितना आवेश निकल रहा है बच्चों, क्यू आवेश बैटरी से निकाला गया है, ठीक है। तो क्या हम कार्य बता सकते हैं बच्चों? तो यहाँ पे हम बैटरी द्वारा या सेल द्वारा कार्य निकाल सकते हैं, राइट। तो सेल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा बच्चों, सेल द्वारा किया गया कार्य, ठीक है, सेल द्वारा किया गया कार्य अगर W है तो W बराबर हम जानते हैं बच्चों क्या होता है, Q इंटू V होता है, ठीक है। यहाँ पे हमें C और V के रूप में दे रखा है, तो क्या हम यहाँ पे निकाल सकते हैं बच्चों, अगर संधारित्र में हमें पता है कि अधिकतम विभव कितना होगा बच्चों, V होगा, ठीक है। तो हम जानते हैं कि संधारित्र पे जो आवेश Q होता है बच्चों वो क्या होता है, C इंटू we के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ से लिख सकते हैं Q के स्थान पे क्या लिखेंगे बच्चों, C इंटू we, और B पहले से दे रखा है बच्चों, इसका मतलब यहाँ पे कार्य क्या मिलेगा बच्चों, C इंटू we square मिलेगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए बच्चों, हमें क्या दे रखा था, n into C V square, तो इसका मतलब अगर हम तुलना करते हैं बच्चों, हमें जो दे रखा वो यहाँ पे लिख लें N one C V square. तुलना करने पे हमें क्या मिल रहा है बच्चों, एन वन की वैल्यू यहाँ पे देखिए बच्चों एक हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा तुलना करने पे एन वन की वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला है, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों, तुलना करने पर यह मान हमने निकाला है, ठीक है बच्चों, तुलना करने पर, ठीक है। अब बात करते हैं बच्चों यहाँ पे संधारित्र में संग्रहित ऊर्जा, संग्रह संधारित्र में संग्रहित ऊर्जा क्या होगी बच्चों, दूसरा पार्ट यहाँ पे संधारित्र में या संधारित्र को यहाँ पे हम देखते हैं बच्चों, हमें किस रूप में दे रखा है, सी और वी के रूप में दे रखा है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे देखते हैं बच्चों, संधारित्र को भी विभव से आवेशित करने, विभव से आवेशित करने पर आवेशित करने पर संधारित्र में संचित ऊर्जा क्या होगी बच्चों? करने पर संधारित्र में संचित ऊर्जा क्या होगी बच्चों? संधारित्र में संचित ऊर्जा यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों, यह हो जाएगा U बराबर एक बटा दो C इंटू we square होता है। ठीक है बच्चों, हमें क्या दे रखा है बच्चों संधारित्र में संचित ऊर्जा? N two C V square. ठीक है, अगेन तुलना करने पे एन टू की वैल्यू क्या मिल रही है बच्चों? एक बटा दो मिल रही है। ठीक है, ओके, तो एन टू की वैल्यू यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया। अब हमें बताना है बच्चों कि प्रतिरोध में उत्पन्न ऊष्मा, बैटरी से कुल कितना कार्य किया जा रहा था बच्चों? बैटरी से कुल कार्य था बच्चों, यहाँ पे देख सकते हैं सी इंटू we square. ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों थर्ड नंबर पे प्रतिरोध में उत्पन्न ऊष्मा, प्रतिरोध, क्योंकि हमें निकालना है बच्चों प्रतिरोधक में उत्पन्न ऊष्मा क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पे इतने बच्चों प्रतिरोधक में उत्पन्न ऊष्मा, उत्पन्न ऊष्मा क्या हो जाएगा बच्चों? उत्पन्न ऊष्मा अगर हम देखें बच्चों H है, तो क्या हम कह सकते हैं कुल कितना कार्य किया गया बच्चों, उस कार्य में से हम देखते हैं बच्चों संधारित्र को कितनी ऊर्जा गई है। ठीक है, तो बची हुई ऊर्जा कहाँ पे गई बच्चों? इस इस प्रतिरोधक तार के पास गई। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों कुल कार्य जो किया गया है बच्चों, कुल ऊर्जा बैटरी द्वारा दी गई कुल ऊर्जा क्या होगी बच्चों, हम लिख सकते हैं सी we square. और यहाँ पे देखते हैं बच्चों संधारित्र द्वारा उपयोग की गई ऊर्जा एक बटा दो सी we square. ठीक है, तो बची हुई ऊर्जा प्रतिरोधक के पास होगी बच्चों, तो ये कित, इसका मान कितना हो जाएगा, अगर यहाँ पे दो एलसीएम लेते हैं बच्चों तो एक बटा दो सी we square बचेगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा बच्चों प्रतिरोधक में उत्पन्न ऊष्मा। इसका मतलब जो हमें दे रखा है बच्चों वो क्या दे रखा है, हमें दे रखा है N three C V square दे रखा है। ठीक है, एच बराबर N three C V square. तुलना करने पे एन थ्री की मान देखें बच्चों तो क्या हो जाएगा, एक बटा दो हो जाएगा। ठीक है, एन थ्री, एन थ्री है बच्चों ये, तो एन थ्री का मान एक बटा दो, एन टू का मान एक बटा दो और एन का मान एक है, तो एक, एक बटा दो, एक बटा दो, यहाँ पे सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। राइट, सो थैंक यू बच्चों।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।